नमस्तार विट्याति नित्र। केम छो मजामान। आजे आपणे तोरण नौ विशे हिंदी पाठ नवेत्रां क्या विरास हुआ जाय। आ समझवा माटे मलिया चे। जेमना लेखोक छे। हजारी प्रसाद द्रिवेदी। जन्म उग्णिशो साथ नितन उग्णिशो उग्णेशी। आचारिय हजारी प्रसाद द्रिवेदी का जन्म बल्ल्या उत्तर प्रदेस झिल्लेके दुबेका छप्रा नामक में गाउमे हुआ था। पारमपरिक परमपरा अनुष संस्वृत का अध्ययन सरू करके उन्होंने हिंदु, काशी, विश्वविद्या लईकेश, जोतिसा चारिय की परिक्षा उत्तिर्ण की। गुरुदेव रवेंद्र नाग के आश्रम में 1944-1950 से इत इस विशन तक हिंदी भवन के निर्देशक रहे। तत पस्चात कासी हिंदु, विश्वविद्यालाई, वारणसी एवं पंजाब विश्वविद्यालाई चंडी गड में हुँँँँँदी विफाग के प्रोफेसर तथा अध्यक्स पत्पर कार्यक किया। भारत सरकाने उन्हें पद्म भुषण की उपाधी से सन्मानित किया। हिंदी सहित्य जगत में द्रिवेदीजीक एक निभन्तकार, उपनियसकार, शमालोचक तथा सोध करता इतिहास करत के रूप में प्रचली थे। अशक के फुल, विचार प्रवा, कुटेज, कल्पलता, आधी, दिवत संग्रव, बाणफटकी आत्मकथा, पुन्णरवा, चारू चंद्रलेक, अनामादाश का पोधा, उपनियस तथा कभीर सुर्दाश्री। हिंदी शाहित्य का आधिकाल शाहित्य सत्थ सहचर, हिंदी शाहित्य उद्भव और विकास, हिंदी शाहित्य की भुमिका, आधी, अलोचन तथा इतिहास ग्रण्थ है। प्रस्तूत निबन में द्रिवेदी जीने यह समझाया है कि ततकालिन भारतिय समाज में व्याप्त, अनाचार केवल, बाहरिश्तर पर है। वास्तों में आज भी लोगों में मानविय मुल्य के प्रती आस्था कयम है। अपने जीवन में खटीत कोच खटनाओके द्वारा बताया है कि हमें नीरास नहीं होना चाहिए। अपितु हमें जीवन के प्रती आस्थावान बने रहना चाहिए। तो अईयां तमने आ लेखक द्वारा एव केवा मा आवेलो छे के जीवन मा खटीवार एवा काई प्रशंग बने चे। तो आपने ए मुश्कली माथी बहारावी औने नव कैक करवानों विचार करवो छोईये परन्तु निरास थवू छोईये ने। तो चालो आपने आवो कैक पाठ ने समझवानों प्रयत्न करिये। मेरा मन कभी-कभी बेच जाता है। समाचार पत्र में ठगी, डकेती, चोरी, तसकरी और व्रस्टाचार के समाचार भरे रहते है। मारू मन क्यारेक-क्यारेक बेची जाये छे। सक्यारन के समाचार पत्राणी अंदर चोरी, लुठफाट, कोई नी साथे दगाभाजी, कोई रोजे-रोज समाचार मा आवे छे। अन्ने प्रस्टाचा खड़ो बतो होई छे। आनाथी श्पेपर भरेलू होई छे। आराप प्रतिय औरोप का पुच खुच एसा वात्तावरन बन गया है कि लगता है देश में कई इमांदारी आदमी ही नहीं रहा। आउँ ज्यारे बने छे, त्यारेवू लागे छे के देश नी अंदर कोई इमांदार व्यक्ती छेजने। हर व्यक्ती संदे को द्रश्टी से देख जा रहा है, दर एक व्यक्ती छे इना उपर संकानी नजरे जोवाई रही उचे। जो कितने ही उचे पद है, उनमें उतने ही अधीक दोस दिखाई देहें जाते हैं। जे लक्त व्यक्ती छेटलू स्टेटस उचू, जेटलू जीवन उचू, एटलू जेनी अंदर तमने दोस देखाई जेटले भूल देखाई जे। एक बहुत बड़े आदमी ने मुझसे कहा, था कि इस समय सुखी वही है, जो कुछ नहीं करता, जो कुछ भी करेगा, उसमें लोग दोस्त होजने लगेगे। एक समय एक व्यक्ति मने उकी धेलू, कि आतियारे सुखी वानास एज छे, कि जे काई करतो नथी, जो काई करतो होई तो लोगों ने एनी अंदर पन भूल देखाई छे। उसके सारे गुण भूला दिये जाएंगे और दोसो को बढ़ा चड़ा कर दिखाये जाएगा। एले अतियारे जो कोई व्यक्ति आगड़ावा निवात कर से, तो एनी अंदर सारा गुण कोई छोसे नहीं, एनो क्याई भूलाई चसे, परन्तु एनी अंदर जे नबढ़ाई छे, ए चड़ावी वर्थावी ने लोकों ने बतावामा आउसे। दोस किसमे नहीं होते, दोस भूल कोणामा नथी होती, यही कारण है कि हर आदमी दोसों को अधिक दिख रहा है, गुण कम या बिल्कुल ही नहीं। एले आज कारण छे कि दरेक व्यक्ति ने भूल वधारे अने इनी अंदर छे गुण छे एक कातो ओचा अने कातो देखाता जना थी। स्थिती अगर एसी है तो निश्चे ही चिंता का विशाई है। जो आज स्थिती रहे से तो खरेखरा चिंता नो विशाई छे। क्या यही भारत वर्ष है जिसका सपना तिलक और गांधी ने देखा था सु आज भारत वर्ष है कि जेनू शपनू गांधी जिये। अने तिलक चिये जो यूतु रविंद्र नात ठाकूर और मनमहन मालविया का महान संस्कुर्ट सभ्य भारत वर्ष किसी अतित के गहवर में डूब गया है। एटले रविंद्र नात ठाकूर अने मनमहन मालविया आ महान संस्कुर्ट सभ्य भारत वर्ष ना अतित एटले एनू भविश्यानू अतित अटले भीतेलू एनू गहवर में डूब गया। एना उलामा डूबी गया। आर्या और द्रविड हिंदू और मुशल्मान येरोपिय और भारत ये आदर सोकी मिलन भूमी महाभा मानव समुद्र क्या सुख्खी गया। आदरेक झातियो नी वाद आदरेक उलामा मानवता। शुँ आन आ समुद्र एटले के आ उलामा आभध्धूद सुकाई गया। लोको ना गूण छे, लोको ने सारी वाद छे, एसु देखातीद नथी। मेरा मन कहता है, एसा हो नहीं सकता। मारू मन कहे छे, आउँ थाई सक्से, ने। हमारे महान मनीशियो के सपन का भारत है और हो रहेगा। मारू मन एउँ कहे छे, क्या आउँ थासे, ने। अने, आपना छे, महान, संत, रूसिमोनियो, एमनू सपनू हतु, के भारत, सपननू भारत बन से, अने थाईने रहेशे। ए संत छेऊ विचारता हता, क्या आपनू भारत एक थाईने, शम्रूत बन से, बस एउँ ज भारत बन से। यह सही है कि इन दिनों कुछ एसा माहोल बिना, बना है कि इमानदारी से महनत करके जिवी का चलाने वाले, निरी और भोले भाले, श्रम जिवी, पीस रहे है, और जूठ तथा फरेव का रोजगार करने वाला फुल-फुल रहे है। आ साची वाच छे कि थोड़ाक दिवस आ माहोल एटले आउँ वातावरन बन से, परन्तु इमानदारी और महनत करीने जिवी का एटले छे, पोतानी रोजी-रोटी चलावे छे, एउ, एने सुकेवाई जिवी का, तो ए चलावीने फोला फाडा श्रम जिवो, पीसा आई छे पण, आ बदू थोड़ा दिवस आ माहाटेज रह से, पची जो पोते महनत कर से, अने साची रिते, जिया साच्चु अने खोटू हसे, एनो, एनो पणे एने ख्यालाव से, अने एने पार्खी ने जो महनत करी अने पोतानी रोजगारी मेडव से, अने एनी अंदर फुले फ तो आ बातावरण केटला थोड़ा दिवस माटेज रह से, इमांदारी को मुर्खता का परियाए समझा जाने लगा है, सच्चे केवल फीरू और बेबस लोगों के हिस्से में पड़ी है, जे इमांदार व्यक्ती छे लोकों एने सू माने छे मुर्ख भुधी वगरना, सच् करीब लोको अथ्वा लाचार लोको छे, एनी एना भाग मास पड़ी रही छे, एसी स्थिती में जीवन के महान मुल्यों के बारे में लोगों की आस्था ही हिलने लगी, कारण के आ विस्थिती छे एटले लोकों ने, पोता नी मुल्यों एटले पोता ना जे नियम होईते, एनी अंदर विश्वास रेवानों नो होई विश्वास डग मगी जाई एविस्थिती पण बने छे, परन्तु उपर उपर जो कुछ दिखाय दे रहा है, वह बहुत ही हाल की मनुष्य निर्मित नीतियों की तुरुटियों की देन है, परन्तु अत्यार अत्यारे काई, शा त्रेति होक्iant, एतले खोड़ीक एनानी रहली खामियों नी देनीशे। सदा मनुष्य बुद्धी नाई परिश्थित्य棒 का सामना करने के लिए नए सामाचीक विथीवीज निशेत्यों को बनाती है, शदाई मनुष्य बुद्धीने परिश्थितिविद्या का सामना, ए चे करवा माटे अने सामाचीक विधी निस्टेते को बनाती है एटले पोता निजेवाद से एमा थोड़ी-थोड़ी मुस्केलियों बनावे छे उनके ठीक साबित न होने पर उन्हें बदलती है ए साची बात एनामा नई थवाती एन इस्थिती बदलाए जाई छे नियम सबके लिए बनाए जाते है पर सबके लिए कभी-कभी एक ही नियम सुख पर नहीं होते नियम औने कानुन छे ए बध्धाय माटे एक्षर्खों बनावा मावे छे परन्तु क्यारेक-क्यारेक ए नियम एक ही जिन एकद नियम बधाय ने शुखी बनावता नती सामाजिक पहले भी हुआ है आगे भी होगे पेला पणाउबन्यु हतु अने आजे पणाउथ पाहिशे उससे देखकर हतास हो जाना ठीक नहीं है एने जोई ने निरस्थाइज ओ ठीक न थी फारत्वर्ष ने कभी भी भौतिक वस्तों के शंग्र को बहुत अधिक महत्वा नहीं दिया फारत्वर्ष ने अंदर क्यारे भौतिक शुक्सुविदाने क्यारे महत्वा एनी द्रश्टी थी मानुस्य नी अंदर छे अंदर नूँचे सुख अंदर ना छे अंदर नी चे सुख ने सांती नी जे भावना बेठी छे एज एनी अंतीम सुम्या सुधी नी छे लोब मो काम क्रोध आदी विकार मनुस्य के स्वाफाविक रूप से विद्य मानुस्य रहते है लोब मो क्रोध आ विकार रिटले आ नबड़ाई मानस नी खराब रिटे किदू छे का विकार रिखले आ नबड़ाई मानुस्य नी स्वाफाविक रूप थी विद्य मान रहेला छे पर उन्हे प्रधान सक्ती मान लेला और अपने मन तथा व्रूत्रीको उन्ही के इसारे पर छोर्देना बहुत नित क्रुष्ट है आचरण है पण एज एनो स्वाव साच्चो सोभाव छे ए मानी ने आपड़े एने छोड़ी देवो जुए भारत वर्षने कभी भी उन्हे उचीत नहीं मान भारत वर्षे क्यारे इने आ साची वाद मानी ने उन्हे सदा सयम के बंधन से बांध कर रखने का प्रयात न किया है परन्तु भूख की उपेक्सा नहीं कीजा शकती एने कायम शयम एटले श्वयम बंधन बंधन बंधी ने राखवानों प्रयात न कर्यों छे परन्तु एने भूखन सी अपेक्सा करवी जोईये ने बिमार के लिए दवाफी उपेक्सा नहीं की जा सकती गुम्रा को ठीक रास्ते पर ले जाने के उपायो की उपेक्सा नहीं की जाग सकती बिमार व्यक्ती माटे दवाच एउ नवी चारू छे जे रस्ता मा भटकता व्यक्ती छे एने साचा रस्ता उपर लई जवो एपड रस्तो छे हुवाई यह हैं कि इस देश के कोटी कोटी दरीद्र चेनो की हिन अवस्था कोई दूर करने केलिए एस अनेक काईदे कानून बनाये गए है एटले थयू छे एव के खणाय खणाय दुखी व्यक्ती माटे खणाये वा व्यक्ती माटे काईदा कानून बनावेला छे जो क्रुस्ति उत्योग वाणी जिय शिक्षा और स्वास्थिय किस्थिती को अधिक संद उन्नत और उसुचार बनाने ते लक्षय प्रेरी थे परन्तु जीन लोगों को इन कार्यों में लगना है उनका मन हर समय पवित्र नहीं होता एटला यहके दूँचे खेडूत वाणीचे शिक्षा और स्वास्थिय आ स्थिती अधिक उन्नत सुचार बना एटला एकदम सारू बनावनों प्रेयत्न करे अने लोकों ने तरफ प्रेगे एनी अंदर जान लगावे एवु कार्यों कार्यों मा पोतानों जीवपन रेडिदे एवु कार्यों करवानू छे एमनू मन दरेक शमय पवित्र होतु नथी प्रायों है वे लक्ष्य को भूल जाते और अपने ही सुक्सुविधा की और ज्यादा ध्यान देने लगते हैं ए पोतानों जे भात छे मूड ए भूली जाई छे अने क्यारे पोताना शुक्सुविधानी अंदर वधारे पड़तु ध्यान आपवा मंडे छे व्यक्ति चित सबसमय आधर्स हो द्वारा चलिता नहीं होता व्यक्तिनों मण छे हम्मेशे आधर्स बात पर चलतू नती जितने बड़े पेम्यानों पर इन ख्षेत्रों में मनुस्य की उन्नती के विधान बैनाये गए उतनी ही मात्रा में लोब, मोँ, जेसे विकार भी विश्त्रूत होते गए जितली मात्रा मां एमनु स्ट्रेटस मोटू एटलूच एनी अंदर लोब, मो, क्रोज, मोटा भागनु देखाई छे लक्षा की बात मूल गई, भूल गई, लक्षानी बात छे एफूलाई गई आदर्सो को मजाक का विशे बनाया गया और सयम को दकिया नूसी का मान लिया गया एटले कीच आदर्स नी जे बात करे छे ए लोको ने, आजना वातावर मा एउँ देखाई छे का आदर्स नी जे बात करे लोको एने मजाक मा उडावीले छे परिणाम जो हना था वहो रहागाई, परिणाम जे आवानू छे आवी रहियू छे यहा कुछ थोडे से लोगों के बढ़ते हुए लोब का नतीचा है, आ थोडाक लोगों नो लोब वते छे एनू आ परिणाम छे परन्तु इससे भारत वर्ष के पुराने आदर्स और भी अधिक स्पष्ट रूप से महान और उपयोगी दिखाई देने लग देते हैं परन्तु आनाथी भारत वर्ष नो पुर्ष जूना छे आदर्स व्यक्ति छे एनू अधिक वधारे पर्तु स्पष्ट अने महान उपयोगी देखाई देवा लग्यू छे भारत वर्ष सदा कानून को धर्मक के रूप में देखतार आ रहा है भारत वर्ष से एक भारत बद्धा ने वताना कानून अने धर्मना रूप मां देखाई रहीू छे आज एकाएक कानून और धर्म में अंतर कर दिया गया है आज एकाएक कानून अने धर्मन यंदर अंतर खुप वधी रहीू छे धर्म को धोखा नहीं दिया चे सकता, कानुन को दिया चाह सकता है धर्म ने धोखो एतले के दगाबाजी नो कराई, पन कानुन ने करी शकाई चे यही कारण है कि लोग धर्म भीरू है, वे कानुन की तुरूटिया के से लाब उठान में संकोच नहीं कते आज कारण छे के लोग धर्म नाना में कानुन ने अंदर छे खामी रहेली शे एलोको एनो लाब उठावता जराय अटकाता नति इस बात के परियाप्त प्रमाण खोजे चास सकते हैं कि समाज के उपरी वर्ग में चाहे जो भी होता रहता है भीतर भीतर भारत वर्ष अब भी यह अनुभाव कर रहा है आज कारण छे क्या समाज नी अंदर के इस बात के परियाप्त प्रमाण खोजे रहे आनुष प्रमाण पत्रू पत्र गोत्वामा आवे चे के समाज नो एक बीचे नो वर्ग चाहे भी जो भी होता रहा है एने जे पन छो थतू रहे चे एने अंदर अभारत वर्ष नो आजे पन अनुभाव करता रहे चे के धर्मना नामे धर्म के कानून से बड़ी चेज है धर्म करता कानून मोटों छे अप्फि सेवा इमानदारी सक्चाई और आध्यात्मिकत्या के मूल्य बने हुए है आजे पन सेवा इमानदारी सक्चाई औने आध्यात्मिकत्या ना मूल्य बने अले छे वे दब अवस्य गये है लेकिन नश्ट नहीं हुए ए दवाई जरू गया ला छे परन्ते नाबूद थेला नथी आज भी मह मनुश्य से प्रेम करता है महिलाओं का संब्मान करते है जूठ और चोरी को गलत समत्ता है दूसरे को फीडा पहुचाने को फाप समत्ता है हर आदमी अपने व्यक्तित्व व्यक्तिक जीवन में इस बात कानुफव करता है आजे पण लोको एक भीचान ने प्रेम करे छे महिलाओंनु संब्मान थाई छे जूठ खोटू और चोरी ने खोटू मनवामा आवे छे लोको ने पीडा पहुचाडवानु पाप मनवामा आवे छे दर्यक्तिक जीवन अब्यक्तिक जीवन ए वातनुँ अनुभव करतो समाचार पत्रों में जो प्रश्ता चार के प्रती इतना आक्रोस है वह यही साबित करता है कि हम एसे चीजों का को गलत समत्ते है और समाच से उन तत्व की प्रतिष्ठा कम करना चाहते है जो गलत तरीके से धन या मान शंग्रह करते है एटले आई आए उकेशेक समाचार पत्रानी अंदर एटलो वधो गुस्तो ठलावा मावे छे के भ्रष्ट अचार वधी रहियू छे आ साबित करवा मागे छे क्या आ चीज जिजे छे एने खोटी मनवा मावे छे औने ए जे तत्व छे जे आउँ करना रलोको छे एनी प्रतिष्था थोडी औने खोटी छे धन खोटी रिते भेगू करवा मा आवे छे ए पण आमान नंदर आ बात करी ने आकरुस खूब ठलवा मा आवे छे दोसो का परदा फास करना बुरी भात नहीं है भूल काटवी एनो कोई खराब भात नथीक बुराई यह मालूम होती है कि किसी के आचरण के गलत पक्ष को उत्गाटित करते समय उसमें रस लिया जाता है और दोसत खाटन को एक मात्रों करते वे माण लिया जात कोईनी खराब भात होई छे एने एमा थी भूल काटवी एक एखराब भात नथी परंतु कोईनी खराब भात होई ची खबर पड़ी गै औने छत्ता पंड ए व्यक्तिने जारे मान अनुसं рол मानत करवा मा आवे ढ़े छे औने मात्रों एनी भूल छे एने ज दोस कड़वानुच कर्तव्य मानी लेशे ए खराब बात चे बुराई में रसलेना बुरी बात है खराब बात होई एनी अंदर रसलेवो ए खराब बात चे अच्छाई को उतना ही रसले करू ज्यागर न करना ओर भी बुरी बात है लोकों नी ज्यारे सारी बात होई छे एने तमे आगण न लावो अने एनी अंदर तमे रस नथी लेता ए खराब बात छे सेकोडों खटना एसी खटती है जिन्हे उजागर करने से लोक चीत में अच्छाई के प्रती अच्छी भावना जगती है खणी बधी एवी खटनाओ बने छे के ज्यारे लोकों एक चीत थाई अने सारी भावना ज्यागरूत करे छे एक बार रेल्वे स्टेशन पर टिकित लेते हुए गलती से मेने 10 के वज़े 100 रूपय का नोट दिया और में जल्दी जल्दी गाडी में आकर बेठ गया एक बार एव बनियू के में 10 रूपया नी जग्या 100 रूपया नी नोट आपी अने हुँ तिया थी जल्दी जल्दी गाडी में बेशी गयो थोड़ी देर में टिकट बाबू उन दिनों के सेकड शेकंड क्लास के डिब्बे में हर आदमी का चेहरा पहुँचान तो हुआ उपस्थित हुआ थोड़ी कच भारनी अंदर टिकट बाड़ा भाई छे ए बथानों मोटू ओड़कता ओड़कता तियां हाजर थाया उसने मुझे पहचान लिया और बड़ी वीनम रता के साथ मेरे हाथ में 90 रूपये दिया और बोला यहां बहुत गलती हो गई थी आपने भी नहीं देखा मेने भी नहीं देखा तमे पन न जोयू अने मे पन न जोयू उनके चहरे पर विचेत्र संतोस की गरीमा थी एनी अंदर एक अलगस संतोसनी लागनी हती में चकीत रह गया हूँ जोतोज रही गया केसे कहुं कि दुनिया में सच्चाई और इमांदारी लुप्त हो गई है के विरीते कहुं कि लोक औनी अंदर सच्चाई साची बात औने इमांदारी छे ए लुप्त आइटले नास थे गई वेसी अनेक अवन्चीत कटना भी हुई है परंतु यह एक खटना ठगी और वन्चना की अनेक खटनाओसे अधिक शक्ति साली है इवी घणी बती खटनाओ बनी गई छे परंतु आ खटना जे थ भग गाई एतले के लोको साथे खोटू करे छे ए औने बीजी खटनाओ करता पाण आ खटना एक शक्ती साड़ी छे एक बार में बस यात्रा कर रहा था एक बार हुँ बस नी अंदर जही रही हो मुशाफरी करी रही हो हतो मेरे साथ मेरे पत्नी और तीन बच्चे भी थे बस में मुझे बस में कुछ खराबी थी त्यारे हुँ मारी पत्नी और वारा त्रोण बाड को साथे हतो और बस नी अंदर थोड़ी खराबी हती रुक रुक कर चलती थी खराबी ए हती कि ए उभीरेती उभीरेती अचकाती अचकाती चालती हती गंते व्यसे कोई पांच मिल पहले ही एक निजन सुनसान स्थान में बस ने जवाब दी दे एटले त्यारेज पांच किलोमेटर जेटलू चाली और शुमसाम रस्ता उपर बस जवाब आपी दी दो कारण के त्ये द्याऊ भी रेगे रात में कोई 10 बजे होंगे रात ना 10 बागेला हता बस में यात्री गवरा गए बसनी अंदर यात्री छेई गवराई गया कंड़क्तर उपर गय और एक साइकल लेकर चलता बना, कंड़क्तर उपर गयो औने साइकल लेकर चलता थे लोगों संदे हो गया कि हमें धोखा दिया जारा, लोकोंने संका थे रही आधी that in-डगा बाजी अमारी साथे थे थे रही छे बस में बेठे लोगोंने तरह तरह की बाते शरू कदी बस मां बेठेला लोगों कोई अलग-अलग प्रकानी वातू शरू करी किसे ने कहा यह ड़केती होती है दो दिन पहले इसी तरह एक बस को लूट लिया कया था एतले कदा चा डाको नी टुकडी मा थी असे बे दिवस पेला पण आउज कैक बनेल अने बस ने लूट लिती परिवार सहीत अकेला मेही था परिवार साथे हूँ एक लोज हतो बच्चे पानी पानी चिल्ला रहे थे बाड को छे ए पो ताना जे बाड़कता ए पानी पानी माते राडो पड़ता हता पानी का कही ठीकाना न था पानी नू कही जग्याती मड़ेम हतु नए उपर से आजमियो का डर सम गया था बेधा लोको छे ए बी गया हता कोछ नौजान नने ड्राइवर को पकड़कर मारने पीतने का हिसाब बनाय को थोड़ाक नौजमानों हता इने ड्रायवरने मार्वानी वात वीचारी ड्रायवर के चेहरे पर हवै या उडने लगी ड्रायवर छोई एने पन थोड़ी बीक लागेगे लोगो՝ने उसे पकड लिया लोकों इने पकड लियो वह बड़े कातर ढंग से मेरी और देखने लगा और बोला हवलब वसका कोई उपाई कर रहे हैं इने मारी सामें जोयू अने एउ कहेलू कि अमें कई उपाई एथले अमें कई करवामा सारू करवामा वीचारिये छे बच्चाई ए लोग मारेंगे आ लोकों मने मार से तमें मनें बचाओ डर तो मेरे मन में भी था पर उसकी कातर मुद्रा देखकर मैंने यात्रियों को समझाया कि मारना ठीक नहीं परन्तु यात्री इतने धबरा गये कि वे मेरी बात सुनने को तयार नहीं थे एने मारी सामू जोयू अटले में लोकों ने बात करी कि आलोकों ड्राइवर ने मारवानी जरूर न थी पण बधा एतला बधा बी गया हता कि मारी बात कोई सामभडवा पण तयार नहीं कहने लगे उसकी बातों में मत आईये धोखा दे रहा है केवल लगया केनी बातों में न आउसो एतों आपणने दगाबाजी करे जए कंडक्टर को पहले ही डाकूओ के यहां भेज दिया है कंडक्टर ने पेला जेने डाकूओ पासे मोकली दी थो छे में भी बहुत फई फित था पर ड्राइवर को किसी तरह मार पीट से बचाया हूँ पन भी एलो हतो पन मुसके ली थी में ड्राइवर ने मार पीट थी बचावे डेट थो गंटे बीट गए मेरे बच्चे भोजन और पाणी के लिए व्याकूल थे एक बेकलाग छोता रहिया मारा बाड को पन पाणी औने भोजन माटे तरस्ता है था मेरी और मेरी पत्नी की हालत बुरी थी लोगोंने ड्राइवर को मारा तो नहीं था पर उसे दस उसे बस से उतार कर एक जग़ गेर कर रखाय था मारी और मारी पत्नी नी हालत पन खराबती अने लोको ए ड्राइवर ने मार्योतों हो तो पर एक जगय उभो राखी दी रूतों एक गीड़ गीड़ाने का कोई विशे ससर नहीं पड़ा इसी समय क्या देख था हूँ कि एक खाली बस चली आ रही है और उस पर हमारा बस कंड़क्टर भी बेटा हुआ है उसने आते ही कहा अड़े से नहीं बस लाया हूँ बस इसी पर बेठ जाए एटले ड्राइवर चे कंड़क्टर चे यह बस नी अंदर बेठे लो देखाई छे अन्डे कंड़क्टर यहू कहेलू कि तमे लोको आ बस नी अंदर बेशे जो बस वहाँ बस चलाने लायक नहीं है फिर मेरे पास एक लोटे में पानी और थोड़ा दूध लेकर आया और बोला ही सब लोग बस अड़े पहुँच गे एले कंडक्तर छे एने थोड़ुक बाड़ोको माठे दूध अने पाणी पंडलावे हतो कारण के बाड़ोको छे फूख्या तरस्या हाता केसे कहूं कि मनस्यता एकदम समापत हो गई केसे कहूं कि लोगों में दया माया रही नहीं पाई जीवन में न जाने कितनी एसी खटनाए हुई है जिन है में भूल नहीं सकता केवी रिते हो को के लोकों मा मानवता नथी रही साची व्यात सच्चाई नथी रही इमानदारी नथी रही दया नथी रही एव हो कही रिते कही शकूं एवी तो जीवन ने अंदर खणी बथी खटनाओ बनेली छे के जेने हुँ क्यारे भूली शक्तो नथी ठगा भी गया हुँ धोखा भी खाया है परनटु बहुत कम स्थलोपर विश्वासखात नाम की चीज मिली है केटली छग्या छेत्रायो पण छू, केटली सख क्या मारे साथे दगाबाजी पण थय छू अने बहुत थोड़ी जग्या उपर लोको ए विश्वास खात नाम नी चीज पन मले छे केवल उन्ही बातों का हिशाब रखो जिन में धोखा खाया है तो जीवन कश्ट कर हो जाएगा परन्तु एसी खटनाए बहुत कम नहीं है जब लोको ने अकारण सहायता कीया है एवी खणी भधी खटनाओ छे एने आपणे याद राखिये छे के जेमा आपणने दगाबाजी छेतर पिंडी थाई परन्त एवी खटनाओ हसे के जेनी अंदर आपणने लोको साची वाद करता इमान दैर व्यक्ती पण देखाता हसे एने पण आपणे ध्यानमा लेवी जोई जब लोकोंने अकारण सहायता की कारण वगरनी आपणने एने कोई फाइदोत नथी छता आपणने मदद करी छे निरास मन को ठाटस दिया गया है और हिम्मद बधाई है निरास मन छे एनी अंदर लोकोंने वधारे पड़ती महत्वा प्यू छे अने एनी अंदर हिम्मद देखाडी छे कविवर रविंद्र न ठाकूर ने अपने एक प्रात्ना गीत में भगवान से कहा की थी कि संसार में केवल नुक्षान ही उठाना पड़े धोखा ही खाना पड़े तो एसा उश्यरों पर भे प्रफु मुझे एसी शक्ति दे के में तुम्हारे उपर संदे न करू भगवान ने एवी प्रात्ना करे ली छे के हुँ भगवान मने हुँ गम्मे ते छक्या दगाबाजी मारी साथे करे कोई मारी साथे खोटू बले कोई मने चेतर पिंडी करे पण भगवान मने एटली बधी शक्ति आप के हुँ त्यारे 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 उपर संकार्न करी जो मनुष्या की बनाई बेधिया गलत नित्ती छे तक महुची रही है तो इने बदल ना होगा मनुष्यानी जे वात छे एक खराप धित्ते एकली बधी पोची गेई छे पण एने आपड़े बदलावनी जरूर छे वस्ततु आ आये दिन इन्हें बदल ही जा रहा बदला ही जा रहा है हवे नो शमय आउसे दिवसे न दिवसे एने आपड़े हकारत मक्तर फाडवानो प्रहत न करीशू लेकिन अफ़ी आसा की जोत बुजी नहीं है पण हजी आपड़े आसा आपड़ानी अंदर आसा छे छे एनी जोत क्यारे बुजावशू नहीं महान भारत वर्ष को पाने की शमभावना बनी हुई है बनी रहेगी महान भारत वर्ष बने एवी आपड़ने प्रहत न करशू औने हम्मेशा करताच रहेशू मेरे मन निरास होने की जरूरत नहीं है मारू मन कहे छे क्या आपड़ने निरास भानी जरूर नथी तो विद्यार की मित्रो आपड़ने पार्ष नों भाषानत अर औने सारुआपड़ने शमजेति मेडवी औने आपड़ने पण च़्यारे आवी नकारतमग्बाबत आवे त्यारे एना थी उपर ज Spaßने त्यारे आपणे मात्रायव नखी विच्चारवानू कि आखी दुनिया आवी छे, पन ज्यारे लोको आपणू सारू करे, त्यारे आपणे सोटका विच्चारशू, के दुनियामा घणा सारा व्यक्ते छे, अने आप प्रयतन, सारा बनवानू अने दुनियाने देशने सारो बनावनों प्रयत्न बीजा थी तो पची करीशु पन सर्वात आपणा थी करीशु चे ना थी भारत वस अगड आहों थेंक यू